नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes पे। दोस्तों, काफ़ी दिनों के बाद एक अच्छी वैकेंसी आई है और इसमें कोई भी परास्नातक कैंडिडेट हो, जिसने मास्टर की डिग्री जिसने ले रखी हो या पीजी की डिग्री ले रखी हो, वो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। हंड्रेड पोस्ट है, सौ पद है पूरे, salary 70,000 है और फ्रेशर्स भी इसमें एलिजिबल हैं। तो इस भर्ती के बारे में आज आपको हम इसी वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों, इस तरह की वीडियो हमारे चैनल के माध्यम से आपको लगातार मिलते हैं। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको इस तरह की अपडेट समय पर मिलती रहे। सबसे पहले आपको ये बता दें कि गवर्नमेंट जॉब है ये और इसमें जो है आप पदों की संख्या देख सकते हैं, 100 पदों की संख्या है और इसके साथ साथ एससी के 16, एसटी के 7, ओबीसी के 24, ईडब्ल्यूएस के 10 और अन्य रिजर्व के 43, सब मिला के 100 पद यहाँ पर है और पीडब्ल्यूडी का भी रिजर्वेशन यहाँ पे दिया गया है। Assistant manager grade A general stream की ये वैकेंसी है और यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि 70,000 के आसपास आपको यहाँ पर पे मिलने वाली है। और ये वैकेंसी कहाँ से आई है आप ऊपर देख सकते हैं, सिडबी ऑफिसर्स जनरल स्ट्रीम में ये वैकेंसी आई है। सिडबी आप देख सकते हैं यहाँ पे small industrial development bank of India. SIDBI का हेड ऑफिस जो है वो लखनऊ में है। लखनऊ के अशोक मार्ग पे इसकी हेड ऑफिस है, वहीं से वैकेंसी निकाली गई है। तो ये मत सोचिएगा कि सिडबी जो है इसमें जॉब कहाँ करनी होगी, कैसे करनी होगी, सब पूरा बता देंगे आपको इस वीडियो में। और ये general assistant manager general stream की वैकेंसी है ये, इसमें किसी भी प्रकार की कोई विशेष जो है वर्क आपको नहीं करना पड़ेगा। और यहाँ पे देख लीजिए, 4 मार्च से इसका आवेदन शुरू हो गया है, 24 मार्च तक आवेदन चलेगा। बहुत कम समय आपके पास है। कट ऑफ डेट जो है इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है 4 मार्च को होनी चाहिए आपकी, मतलब कि जो भी चीज़ें मांगी जा रही है वो 4 मार्च से ही काउंट की जाएगी। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में बात करेंगे तो 24 मार्च तक आपके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। डेट ऑफ ऑनलाइन एग्ज़ाम तो ये देख लीजिए, अप्रैल 16 को इसका एग्ज़ाम है। आप लोग यूपी गवर्नमेंट की जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो और उसके एग्ज़ाम की डेट आपको पता नहीं होती है। तीन तीन चार चार साल बाद इसका एग्ज़ाम होता है, कब वैकेंसी निकलती है और कब एग्ज़ाम होता है, कब ज्वाइनिंग होती है। तो यहाँ पे देख लीजिए, 4 मार्च को आप अप्लाई करेंगे, 16 मार्च को आपको एग्ज़ाम देने को मिलेगा। इसके बाद इसमें इंटरव्यू भी है, मई 2022 में टेंटेटिव डेट दिया गया है, उसके बाद फिर इसकी ज्वाइनिंग हो जाएगी।
और इसके बारे में थोड़ा सा हम बता दें आपको कि वैकेंसी पोस्ट तो बता ही दिया हमने आपको, इसमें क्या चीज़ें मांगी गई हैं और भी चीज़ें हम आपको बता देते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए जॉब प्रोफाइल यहाँ पे दिया गया है, आपको काम क्या करना होगा अगर आपका सिलेक्शन यहाँ पर होता है तो क्या काम करना होगा वो यहाँ पे लिखा है। ग्रेड ए आप ऑफिसर होंगे और आपको जो है MSME, micro finance, startup, venture capital sector through direct या इनडायरेक्ट क्रेडिट डिलीवरी में आपको मॉनिटरिंग मैकेनिज्म में जो है काम करना पड़ेगा। तो इस तरह के काम है यहाँ पे। और कई चीज़ें हैं जैसे एनपीएस की स्कीम है या फिर कुछ और भी है, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हैं। और रिजर्वेशन वगैरह जो दिया गया है, देखिए तो एज पर रूल जो होता है वो यहाँ पे लागू किया गया है। और यहाँ पे आई साइट वगैरह का भी दिया हुआ है, तो इतनी अगर आपकी आई साइट वगैरह है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यही मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है। 24 मार्च की डेट से मांगा गया है। Assistant manager grade A general stream है ये, और इसमें लिखा है bachelor degree in law. Law में अगर आपने बैचलर डिग्री की है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, या फिर बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग, मतलब कि अगर आपने सिविल इंजीनियरिंग की है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की है, मैकेनिकल की है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई अन्य डिग्री वाले भी कर सकते हैं, लेकिन उनको सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल को वो प्रीफर करते हैं। और ये दोनों तो बैचलर डिग्री हो गई। या फिर आपने मास्टर डिग्री की है एनी डिसिप्लिन, किसी भी डिसिप्लिन में आपने मास्टर डिग्री की है, कॉमर्स में आपने एम कॉम किया है, इकोनॉमिक्स में आपने मास्टर डिग्री की है, मैनेजमेंट सब्जेक्ट में किया है, यानी कि अगर आपने एम बी ए भी किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। या फिर मतलब आपने C A, C S, C W A, C F A या पी एच डी किया है आपने, तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब आप पूछना चाहते होंगे कि हिंदी से हमने एमए किया है तो क्या हम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं। हिस्ट्री से आपने एमए किया अप्लाई कर सकते हैं, जियोग्राफी से आपने अप्लाई एमए किया अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा हुआ master degree in any discipline, किसी भी विषय में आपने अगर मास्टर डिग्री की है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, बस यहाँ पे कंडीशन एक लगा दी गई है कि 55% मार्क्स आपके होने चाहिए अगर आप एससी एसटी कैटेगरी के हैं। अदरवाइज आप अगर आप ओबीसी या जनरल कैटेगरी के हैं तो आपके पास 60% मार्क्स होने चाहिए।
सिलेक्शन कैसे होगा? देखिए, सिलेक्शन के लिए यहाँ पे एक ऑब्जेक्टिव टेस्ट पेपर होगा जिसमें इंग्लिश लैंग्वेज के 30 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और ये 30 नंबर के होंगे। 20 मिनट का इसके लिए टाइम दिया जाएगा। जनरल अवेयरनेस होगा और इसमें बैंकिंग के बारे में थोड़ा सा ज़्यादा पूछा जाएगा, फाइनेंस सेक्टर और इकोनॉमिक्स के बारे में पूछा जाएगा। तो 50 प्रश्न यहाँ पे होंगे और 50 नंबर का ये होगा। इसके बाद रीजनिंग आपसे पूछी जाएगी, 40 क्वेश्चन होंगे 60 नंबर के और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पूछा जाएगा, यानी कि टेंथ क्लास की जो मैथमेटिक्स आती है वो 40 प्रश्न होंगे 60 नंबर के। तो सब मिला के 160 क्वेश्चन होंगे और 200 नंबरों के ये क्वेश्चन होंगे। दो घंटे आपको यहाँ पे मिलेंगे। ठीक है, ऑनलाइन डिस्क्रिप्टिव टेस्ट भी एक लिया जाएगा, यहाँ पे 20 नंबर का होगा, जिसमें कि finance, banking, economics and social issues in India. तो इसमें से आपको कोई एक लिखना पड़ेगा और एक लेटर राइटिंग का भी यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे तीन प्रश्न आपको करने होंगे, 50 नंबर का होगा। तो इस तरह से एक प्रश्न होंगे और ढाई सौ नंबर का यहाँ पर होगा। तो ये तो हो गया आपके एग्जाम का। इसके बाद फिर इंटरव्यू होगा। ये भी हमने आपको बता दिया है कि one by four negative marking भी इसमें होगी। बाकी यहाँ पे ट्रेनिंग वगैरह दिलवाई जाएगी और आपको एक ऑफिसर के रूप में यहाँ पे पोस्टिंग मिलेगी और ग्रेड वन ऑफिसर के रूप में पोस्टिंग मिलेगी। अब यहाँ पे आवेदन शुल्क कितना है? एस सी एस टी है तो आपको एप्लीकेशन फ़ी नील है। Intimation charges 175, total charge आपको 175 देना है। अदर बैकवर्ड है, ई डब्ल्यू एस है, रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट है तो आपको 1100 पूरा पे करना पड़ेगा, क्योंकि एग्जामिनेशन एप्लीकेशन फ़ी जो है 925 है, 175 जो है आपके इंटीमेशन चार्जेस हैं। अप्लाई कैसे करना है? अप्लाई करने के लिए सीडीबी की वेबसाइट पे आपको जाना है और ये सारी चीज़ें लेके जाना है, जिससे कि आप वहाँ पे जाके जब फॉर्म भरें तो कोई चीज़ आपकी छूटे ना और एक बार में ही आपका पूरा फॉर्म सबमिट हो जाए। तो दोस्तों ये हो गई इसकी अपडेट और अच्छी वैकेंसी है, जो भी इंटरेस्टेड है भर सकते हैं। लखनऊ में हेड ऑफिस है और अच्छी जगह काम करने को आपको मिलेगा। एग्जामिनेशन सेंटर भी यहाँ पे दिए गए हैं, पूरे ऑल ओवर इंडिया की ये परीक्षा है। तो अपने स्टेट के आप यहाँ पे सिटीज़ देख सकते हैं। अगर आप आंध्र प्रदेश के हैं तो विजयवाड़ा है, विशाखापट्टनम है, कुन्नूर है और राजा मुंद्री है, गुंटूर है। और अगर इसी तरह से आप जो है राजस्थान के हैं तो जयपुर, जोधपुर, कोटा, अजमेर, उदयपुर दिया गया है। गुजरात के तो अहमदाबाद, गांधीनगर, राजकोट, सूरत, वडोदरा दिया गया है। आप देख सकते हैं, आप जिस भी स्टेट के हैं, यूपी का भी एक बार देख लेते हैं। यूपी में देखिए आगरा दिया गया है, प्रयागराज दिया गया है, गाजियाबाद दिया गया है, लखनऊ है, फैजाबाद है, मेरठ है, वाराणसी, गोरखपुर, मुरादाबाद, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, यानी कि देखिए सब कुछ यहाँ पे कवर किया गया है। ग्रेटर नोएडा और नोएडा दोनों आसपास हैं, फिर भी इनको सेंटर बनाया गया है। तो इस तरह से आपको अपनी सिटी में ही एग्ज़ाम देने को मिलेगा।
तो दोस्तों ये हो गई आज की वीडियो की अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट नई जानकारी के साथ। बने रहे आप CP Smart Classes के साथ। धन्यवाद।